गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन मेरे प्यारे प्यारे बच्चों का। और आज मैं शुरू करने जा रहा हूं आप लोगों के सामने fluid mechanics का एक छोटा सा प्यारा सा सेशन, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि fluid mechanics में किस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम्स में बनते हैं। इस सेशन में आपको बताने वाला हूं फॉर्मूला मैप जो इंपॉर्टेंट है और नीट में आए हुए क्वेश्चंस, जिससे आपको आइडिया लगे कि कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। surface tension पे बेस्ड ये हमारा आज का सेशन है। बच्चों, कोई भी जो लिक्विड होता है, अगर मैं उसको किसी वेसल में भर देता हूँ तो ये जो लिक्विड होता है इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक surface tension फील करते हैं। तो मैंने क्या करा कि किसी भी लिक्विड की सरफेस पे एक लाइन ड्रॉ करी है, इमेजिनरी लाइन, और इस लाइन की लेंथ अगर एल है और इस पे दोनों साइड के जो मॉलिक्यूल्स अगर एफ फोर्स लगा रहे हों तो surface tension का फॉर्मूला होता है F upon L. Okay, this is the formula of surface tension. T is equals to F upon L, तो एफ इज इक्वल्स टू हो जाएगा टी इंटू एल। ओके, यहाँ पे जो एल होता है वो length of the free surface होता है और टी जो है surface tension होता है। surface tension की यूनिट क्या हो जाएगी, न्यूटन पर मीटर। ये पहला फॉर्मूला है जो आपको surface tension के बारे में ध्यान रखना है। अच्छा, तीन वर्ड्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट यूज होते हैं। तो वाटर ड्रॉप, वाटर ड्रॉप पानी की बूंद, एयर बबल, एयर बबल पानी में पैदा होता है, इसके चारों तरफ पानी होता है, बीच में एयर का ये बबल होता है। और एक होता है soap bubble. Soap bubble में क्या होती है, दो सरफेसेस होती हैं ऐसे, बीच में ये सॉफ्ट सॉल्यूशन होता है, इसके अंदर भी एयर होती है और बाहर भी एयर होती है। तो कई बार आपको पूछा जाता है इनमें नंबर ऑफ फ्री सरफेसेस कितनी है, तो आप हमेशा ध्यान रखना कि फ्री सरफेस वो होती है जो एयर के कांटेक्ट में होती है, और एयर के कांटेक्ट में यहाँ पे केवल बाहर वाली सरफेस है। डन। अच्छा, एयर बबल की बात करता हूँ तो एयर बबल में सिर्फ अंदर एयर है, तो उसमें भी फ्री सरफेस वन हो गई। अच्छा, जो सॉफ्ट फिल्म है ना, सॉफ्ट फिल्म में देखो बाहर भी एयर है और अंदर भी एयर है, तो उसमें नंबर ऑफ फिल्म्स कितनी हो गई, नंबर ऑफ फ्री सरफेसेस कितनी हो गई, दो हो गई। अच्छा, एक फॉर्मूला बनता है work done to increase the surface area, कि जैसे ये आपके पास में कोई सॉफ्ट फिल्म है और अगर आप इस सॉफ्ट फिल्म के ऊपर फोर्स लगा के इसका एरिया बढ़ाना चाहते हैं तो वर्क का फॉर्मूला क्या होगा। This is a very important formula. Work is equal to T into A final minus A initial. A initial is the initial surface area, ये प्रारंभिक पृष्ठीय क्षेत्रफल है, and A final is the final surface area. Okay, A जो है ध्यान रखना, दिस इज सरफेस एरिया। तो यहां से टी इज इक्वल टू आ जाएगा W upon delta A, delta is the change in surface area. और surface tension की एक और यूनिट निकल के आती है यहाँ से जूल पर मीटर स्क्वायर। यहाँ पे भी बहुत अच्छे अच्छे प्रोफाइल्स बनते हैं यारो। एक होता है एक्सेस प्रेशर, इसको हिंदी में कहते हैं दाब आधिक्य। इसका भी फॉर्मूला आप लोगों को ध्यान रखना है कि जैसे मैंने कोई भी वाटर ड्रॉप ली है ना, तो वाटर ड्रॉप में बाहर से एक प्रेशर लग रहा है, प्रेशर फ्रॉम द आउटसाइड, जिसको मैंने पीओ बोला, और एक प्रेशर लग रहा है अंदर से बाहर की तरफ। तो अंदर से बाहर की तरफ वाला प्रेशर जो होता है ना, वो ज्यादा होता है हमेशा बाहर से लगने वाले प्रेशर की बजाय। तभी तो जो ड्रॉप होती है ना, बूंद, उसका अपना एक अस्तित्व होता है, अपना एक शेप होता है। इनसाइड प्रेशर और आउटसाइड प्रेशर का जो डिफरेंस होता है ना बच्चों, इसको हम लोग एक्सेस प्रेशर कहते हैं।
एक्सेस प्रेशर की वैल्यू ध्यान रखना, अगर मैं वाटर ड्रॉपलेट लेता हूं तो उसके लिए इसकी वैल्यू होती है टू टी अपॉन आर, ठीक है। टी क्या है, surface tension है, और आर क्या है, इसका रेडियस है। रेडियस जितना कम होएगा ना, एक्सेस प्रेशर उतना ही ज्यादा होगा। अगर मैं एयर बबल लेता हूं उसके लिए भी एक्सेस प्रेशर का फॉर्मूला होता है टू टी अपॉन आर। लेकिन अगर मैं soap bubble ले लेता हूं ना, तो soap bubble में नंबर ऑफ फ्री सर्फेसेस दो होती हैं बच्चों, एक तो बाहर वाली और एक अंदर वाली, इसलिए एक्सेस प्रेशर इसमें डबल हो जाता है, मतलब फोर टी अपॉन आर। ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आप लोगों को ध्यान में रखनी है। अच्छा, एक ध्यान में रखना है कि जैसे अगर मैंने एक soap bubble ले लिया जिसकी रेडियस आर वन है, एक दूसरा soap bubble ले लिया जिसकी रेडियस आर टू है, अगर इन दोनों से मैंने कॉमन soap bubble बनाया जिसकी रेडियस आर है और ये आइसोथर्मल कंडीशंस में आपस में कंबाइन होकर एक नया बबल बना रहे हैं, तो इस नए बबल की रेडियस का फॉर्मूला ध्यान रखना R is equal to root R one square plus R two square. एक मतलब डायरेक्ट रिजल्ट है जो आपको ध्यान में रखना है। अभी मैं इसके पी वाई क्यूज भी करवाने वाला हूँ आपको, लेकिन उसके पहले एक बार फास्ट मैं आपको इनका फॉर्मूलाज का रिवीजन करवा देता हूँ। ये दो बबल्स हैं, अगर मैं दोनों दोनों बबल से मिलकर एक बबल बनता है इस टाइप से। इस बबल की जो कॉमन रेडियस है ना, अगर आपको कॉमन रेडियस निकालनी हो तो इसका फॉर्मूला होता है R two R one upon R two minus R one. Okay, ये छोटे छोटे फॉर्मूले हैं जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। Angle of contact, angle of contact क्या होता है देखो, जैसे ये मैंने किसी capillary tube के अंदर कोई लिक्विड भर दिया, तो लिक्विड, हर लिक्विड अलग अलग शेप शो करता है इसके अंदर जाता है तो। तो किसी भी लिक्विड में अगर मैं अंदर की तरफ एक लाइन ड्रॉ करता हूँ ऐसे ट्यूब के अंदर और एक टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, तो इस टेंजेंट और इस अंदर की तरफ ड्रॉ की गई लाइन के बीच में जो एंगल होता है उसको angle of contact कहते हैं, ठीक है ना। angle of contact जैसे जैसे यहाँ पर 90 डिग्री से कम है, तो जब angle of contact 90 डिग्री से कम होता है तो जो लिक्विड के मेनिस्कस की जो शेप होती है वो हमेशा कॉन्केव शेप होती है, है ना। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो ध्यान में रखनी है। angle of contact अगर आपका जैसे एस टाइप का शेप बन रहा है तो एक लाइन तो अंदर की तरफ ड्रॉ करी, एक ऐसे ड्रॉ करी, ये जो angle of contact है ये ग्रेटर देन 90 डिग्री हो गया। अगर ये ग्रेटर देन 90 डिग्री हो गया तो हम लोग कहते हैं कि अब ये इसका जो शेप है वो कॉन्वेक्स शेप बन गया। इसी तरह से वो लिक्विड जिनके लिए ये angle of contact जो है, एक लाइन अंदर की तरफ ड्रॉ करी, एक ऐसे करी, angle of contact अगर आपका 90 डिग्री हो गया तो हम लोग कहते हैं कि इसका जो शेप है वो प्लेन शेप हो गया। ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें ध्यान में रखनी है। कैपिलरिटी, अच्छा यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, angle of contact अगर लेस देन 90 डिग्री होता है, 90 डिग्री से छोटा होता है, तो इस टाइप के लिक्विड हमेशा कैपिलरी राइज शो करते हैं, है ना। capillary tube में डालने पर ऊपर की तरफ जाते हैं। अगर जिनका थीटा ग्रेटर देन 90 डिग्री होता है वो इसमें नीचे जाते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं कैपिलरी डिप्रेशन।
और जिनका थीटा 90 डिग्री होता है वो किसी प्रकार का कोई capillary एक्शन शो नहीं करते। अच्छा जी, अब बच्चों कैपिलरिटी जो होती है, कैपिलरिटी का मतलब होता है जो फाइन बोर ट्यूब्स होती है, बहुत ही पतली पतली ट्यूब्स, इनके अंदर लिक्विड का ऊपर चढ़ना या फिर नीचे गिरना, इसको हम लोग कैपिलरिटी कहते थे। माना कि ये एच हाइट तक ऊपर चढ़ा लिक्विड capillary ट्यूब के अंदर, तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है surface tension निकालने का। वो फॉर्मूला होता है T is equals to H R rho G upon two. S तो ये हाइट है जहां तक ये चढ़ा है, और आर जो है it is the radius of surface of liquid. किसी भी फॉर्मूले में आपको हर चीज पता होनी चाहिए कि कौन सी चीज का क्या मतलब है। जैसे ये है ना, ये इसकी जो रेडियस है, ओके, ये जो इसकी जो रेडियस है सरफेस की, उसको हम लोग स्मॉल आर कहते हैं। और अगर capillary ट्यूब की रेडियस कैपिटल आर है तो कैपिटल आर के टर्म्स में फॉर्मूला हो जाता है H R rho G upon two cos theta. यहाँ पे जो कैपिटल आर है it is the radius of capillary tube, radius of capillary tube, okay. तो ये वो सारे मेन मेन फॉर्मूले मैंने आपको बता दिए हैं जिन फॉर्मूलाज के ऊपर क्वेश्चंस पुट हो सकते हैं। हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन हम लोग ले रहे हैं fluid mechanics का, capillary ट्यूब का क्वेश्चन है, neet 2020 में वन, neet 2020 में आया हुआ। A capillary tube, क्वेश्चन को सबसे पहले अच्छे से रीड करते हैं। A capillary tube of radius R is immersed in water and water rises it into it up to the height H. इसमें पानी जो है एच हाइट तक जा रहा है। तो आइए सबसे पहले अपन लोग इस सिचुएशन को देखते हैं कि क्या है। ये capillary ट्यूब है, एक लिक्विड में रखी हुई है और उसमें एच हाइट तक लिक्विड जा रहा है और इसकी रेट जो रेडियस है वो आर है और इसमें जो मास है पानी का वो 5 ग्राम दिया हुआ है आपको। Another capillary tube of the radius two R is immersed in water. अब हम लोगों ने इसे डबल रेडियस की ट्यूब को उसमें डाल दिया है। The mass of the water that will rise in the tube, तो कितना मास जो है ऊपर तक राइज करेगा। देखो सबसे पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, जो भी capillary ट्यूब के क्वेश्चंस जब हम लोग करते हैं तो एक बात का हमेशा ध्यान रखना, सबसे अपन को पहले पता होना चाहिए कि जो पानी ऊपर की तरफ चढ़ रहा है ये क्यों चढ़ रहा है। ये जैसे पानी ऊपर की तरफ चढ़ाई है तो क्या होता है, पानी ऊपर की तरफ उन लिक्विड्स में चढ़ता है जिनका जो शेप होता है वो कॉन्केव होता है। अच्छा जी, अभी कॉन्केव शेप वाली मैंने एक ये ले ली। अब यहाँ पर क्या होगा कि angle of contact जो है वो मैंने देखा, वो मान लीजिए थीटा है। Okay, let assume theta is the angle of contact. Angle of contact क्या होता है, किसी भी पॉइंट पे अंदर की तरफ ड्रॉ की गई लाइन और जो खींची गई जो टेंजेंट है उनके बीच में एंगल, angle of contact होता है। अब आपको पता है कि जब लिक्विड की सरफेस जो होती है वो surface tension में होती है और उसके ऊपर एक फोर्स लगता है surface tension का, जिसकी डायरेक्शन हमेशा टेंजेंट जो होता है उसके अलोंग दी जाती है ऐसे। तो अब ये जो surface tension है पानी को नीचे जाने से रोकने की कोशिश करेगा, तो surface tension का फोर्स इस तरफ लगेगा।
इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है टी इंटू एल। अगर angle of contact ये थीटा है तो यहाँ पे ये एंगल भी थीटा हो जाएगा। इस पूरी लिक्विड की जो सरफेस है ना, पूरी सरफेस पे इसके हर पॉइंट के ऊपर ये फोर्स लगेगा, हर पॉइंट पे ये फोर्स लगेगा। तो अगर इस फोर्स का, अ, अगर मैं कंपोनेंट निकालता हूँ ऊपर की तरफ तो वो हो जाएगा एफ कॉस थीटा, क्योंकि हर, इसके हर पॉइंट के ऊपर ऊपर की तरफ एक फोर्स लग रहा है एफ कॉस थीटा। तो अगर मैं टोटल फोर्स देखता हूं पूरी लिक्विड सरफेस के लिए तो टोटल फोर्स आ जाएगा टोटल एफ कॉस थीटा। अब आप लोग जानते हो कि एफ इज इक्वल टू होता है टी इंटू एल, तो T into L cos theta. अच्छा, जो एल है बच्चों वो होती है length of the free surface. मैंने ऐसा मान लिया कि इसकी ट्यूब की जो रेडियस है वो अगर कैपिटल आर है तो एल की वैल्यू हो जाएगी two pi r into cos theta. ये जो ऊपर की तरफ लगने वाला फोर्स है ना, two pi r T into cos theta, ये वाला फोर्स ही इसके वेट को बैलेंस करेगा, है ना। ये जितना भी इसका जो वेट है, इसमें मान लीजिए एम इसका मास है, तो एम जी जो वेट नीचे की तरफ लगेगा उसका ये ऊपर की तरफ वाला फोर्स जो है बैलेंस करेगा। मेरे पास जो इक्वेशन बनेगी, मैं सबसे पहले उस इक्वेशन को देखता हूँ। ऊपर की तरफ फोर्स है two pi r T cos theta और वो फोर्स इसके एम जी को बैलेंस कर रहा है। अगर ये बैलेंस कर रहा है तो देखो ये मेरे पास में फॉर्मूला बन गया। अब जब मैंने ट्यूब की रेडियस पहले आर ली थी और बाद में मैंने उस ट्यूब की रेडियस टू आर ले ली, पहले आर और अब टू आर, तो मैंने देखा टू कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, surface tension चेंज नहीं हुआ है, लिक्विड्स वही हैं, तो थीटा भी सेम है, ग्रेविटी भी सेम है, तो मास इज प्रोपोर्शनल टू हो गया रेडियस के। ओके, मतलब आप जितनी ज़्यादा बड़ी रेडियस लोगे ट्यूब की उतना ही ज़्यादा वो मास को ऊपर लिफ्ट कर सकती है। तो mass is proportional to radius, क्योंकि रेडियस को मैंने इस क्वेश्चन में डबल कर दिया है तो जो मेरा मास है वो भी डबल हो जाएगा। तो पहले उसने पाँच ग्राम मास को होल्ड कर रखा था, अब वो कितना मास होल्ड कर सकता है, ten gram. Okay, so the correct answer of this question is C. इसका जो सही आंसर है वो सी आ जाएगा। ये जो खास बात जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है, वो ध्यान में रखनी है कि अगर लिक्विड नहीं बदल रहा है, वेसल नहीं बदल रहा है, तो जो मास जो होल्ड किया जा सकता है वो उस ट्यूब की रेडियस के प्रोपोर्शनल होता है। अगर आपको ये एग्जाम में डायरेक्ट ध्यान होगा तो डेफिनेटली आपका जो टाइम है वो काफी ज्यादा बचेगा। ओके, बहुत बढ़िया। हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा सवाल हम लोग neet 2019 का ले रहे हैं। दस, a soap bubble having radius of 1 millimeter, एक soap bubble की जो रेडियस है वो 1 मिलीमीटर है, और, uh, from a detergent solution having a surface tension of this, मतलब आपको surface tension भी दिया हुआ है 2.5 इंटू टेन की power minus two newton per metre. The pressure inside the bubble is equals to a point Z naught below the free surface of the water in a container. मतलब ये ऐसे कहना चाह रहा है कि अगर मैं कंटेनर लेता हूँ और उस कंटेनर में फ्री सरफेस से नीचे जाता हूँ जेड नॉट डिस्टेंस पर, तो जेड नॉट डिस्टेंस पर जाने पर जितना प्रेशर होता है, यहाँ जितना प्रेशर होता है इस पॉइंट पे, उतना ही प्रेशर इस soap bubble के अंदर की तरफ है, ऐसा आपको दिया हुआ है। जी की वैल्यू इतनी है और density of the water इतना है, तो value of the Z naught बताना है कि जेड नॉट की वैल्यू क्या होगी। तो आपने बोला कि सर सबसे पहले काम करते हैं, हम इसके अंदर की तरफ प्रेशर निकालते हैं। जैसा कि मैंने आपको बता रखा है कि जो एक्सेस प्रेशर होता है वो होता है P inside minus P outside, और उसकी वैल्यू होती है soap bubble के लिए फोर्टी अपॉन आर। अब soap bubble के अंदर प्रेशर कितना हो जाएगा, P outside plus forty upon R. Okay, अंदर की तरफ मैंने ये प्रेशर निकाल लिया। अब बाहर प्रेशर मतलब बाहर क्या होता है बच्चों, हमेशा एटमॉस्फेयर होता है, वायुमंडल होता है। बाहर का जो प्रेशर है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाएगा, प्लस फोर्टी अपॉन आर। ये इसके अंदर की तरफ प्रेशर हो गया है ना, बबल के अंदर का प्रेशर मैंने पहले निकाल लिया। चलिए अब मैं एक काम करता हूँ, इस पेन का कलर बदलते हैं और अब जो दूसरा केस दे रखा है वो करते हैं कि भाई आ, किसी जेड नॉट गहराई पर जो प्रेशर है वो निकालते हैं। अब ऊपर तो एटमॉस्फेयर है, जेड नॉट गहराई पे प्रेशर बराबर हो जाएगा बाहर से जो प्रेशर लग रहा है मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर ये जो ऊपर से लग रहा है plus H rho g, H rho g. अब यहाँ पे जो एच है प्यारे बच्चों वो दिया हुआ है आपको जेड नॉट के बराबर रो इंटू जी। ये इतनी गहराई पर प्रेशर है, ओके, और ये इसके अंदर प्रेशर है। आपको कहा जाता है कि दोनों बराबर हैं, अगर ये दोनों बराबर हैं तो आओ इन दोनों को बराबर कर देते हैं। हम्म, इसके भीतर प्रेशर है P A T M plus forty upon R और ये है आपका P A T M plus Z naught rho g. P A T M से पी ए टी एम कट गया, मुझे जेड नॉट की वैल्यू पूछी है तो जेड नॉट का फॉर्मूला आ गया मेरे पास में forty upon R into rho g. Okay, अब सिर्फ मेरे को वैल्यूज पुट करनी है। तो देखो मेरे को surface tension क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक काम करते हैं अपन लोग पन्ना बदलते हैं। जेड नॉट बराबर forty upon R and rho g. Okay, forty. अब जो surface tension है इसकी वैल्यू मैं पुट कर रहा हूँ टू पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू, ये मेरे को दिया हुआ है। एंड uh, जो रेडियस है वो मेरे को दी हुई है टेन की पावर माइनस थ्री, डेंसिटी दी हुई है मेरे को टेन की पावर थ्री और ग्रेविटी की वैल्यू दे रखी है मेरे को टेन। अब इस टेन की पावर माइनस थ्री और ये थ्री तो आपस में कट गया, और ढाई को जब आप चार से मल्टीप्लाई करोगे तो टेन की टर्म्स में आंसर आ जाएगा और ये बन जाएगा आपका टेन की पावर माइनस टू मीटर, जिसे मैं लिख सकता हूँ one centimetre. So this is the answer of this question. और सबसे खास बात इस क्वेश्चन की क्या थी बच्चों, वो ये थी कि ये बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। दो अलग-अलग चीज़ों को जोड़कर ये एक सवाल बनाया गया जो डेफिनेटली डेफिनेटली आपको बहुत बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन था ये। Okay, keep connected.
Fluid mechanics का एक बहुत ही सुंदर सा सवाल ले रहे हैं हम लोग। A rectangular film of the liquid is extended from 4 centimeter into 2 centimeter to 5 centimeter into 4 centimeter. आपने सरफेस एरिया बढ़ाया है, अगर वर्क डन इतना हुआ है तो surface tension की वैल्यू कितनी होगी। देखो हमेशा एक बात का ध्यान रखो कि आपको कभी भी वर्क डन निकालना होता है, इसमें अगर आप सरफेस एरिया चेंज कर रहे हैं तो ये उसका फॉर्मूला होता है। Work done is equal to surface tension, A final मतलब final surface area, A initial मतलब इनिशियल सरफेस एरिया। अच्छा, अब ये क्योंकि फिल्म सॉल्यूशन है तो फिल्म सॉल्यूशन में क्या होता है कि जैसे ऊपर भी free surface होती है तो उसके पीछे की तरफ भी फ्री सरफेसेस है, तो नंबर ऑफ फ्री सरफेसेस में दो होती हैं, तो मैंने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, W upon A final minus A initial. अब ए इनिशियल जो है वो है four centimetre into two centimetre, ये हो गया आपका एट सेंटीमीटर स्क्वायर। फाइनल एरिया हो जाएगा five centimetre into four centimetre, मतलब ये हो गया आपका twenty centimetre square. A final minus A initial बराबर हो गया ट्वेंटी माइनस एट, है ना, मतलब हो गया बारह सेंटीमीटर स्क्वायर। अच्छा, एक इस टू को आप यहाँ पे जरूर लिखें, this is very important. So work is three into ten की power minus four joule, A final minus A initial है ट्वेल्व, सेंटीमीटर के स्क्वायर को मीटर्स में चेंज कर लिया मैंने, तो इस तरह से मैंने इसको ये वन बाई फोर हो गया और ये वन बाई एट और ये पावर जो है वन बाई एट की वैल्यू होती है zero point one two five newton per metre. So the correct answer of this question is B. Okay, keep connected, बस इसी तरह से लगे रहो, डेफिनेटली डेफिनेटली जीत हमारी होगी। यस डियर स्टूडेंट्स, ये अगला सवाल हम लोगों की स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। ये क्वेश्चन बोल रहा है कि three liquids of densities rho one, rho two and rho three with ये रिलेशन आपको दिया हुआ है, रो वन रो टू से ज्यादा है और रो टू रो थ्री से ज्यादा है, having the same value of surface tensions T rise to the same height in three identical capillaries. तीन आइडेंटिकल capillaries हैं, बिल्कुल एक जैसी capillary ट्यूब्स हैं और ये तीन अलग अलग टाइप के लिक्विड्स हैं, ठीक है। तो मैंने ये तीन अलग अलग वेसल लिए हैं और मैं अलग अलग मैंने ये लिक्विड्स भर दिए। इसके अंदर डेंसिटी रो वन है, इसमें रो टू है और इसमें रो थ्री है, और इन तीनों के अंदर जो लिक्विड्स हैं वो सेम हाइट तक चढ़ा है। देखो सबसे पहले माइंड में एक पिक्चर बना लेनी चाहिए। अच्छा, अब इनके angle of contact आपके theta one, theta two and theta three हैं, तो इनमें से कौन सी बात सही है आपको ये बताना है। अब आप लोग जानते हो एक बात अच्छे तरह से कि T is equal to होता है H R rho G upon two cos theta, जहां पे आर जो होता है वो इस ट्यूब की रेडियस होती है और थीटा angle of contact होता है। अब ये तय हो गया कि तीनों का हमको दिया हुआ है कि surface tension जो है वो इक्वल है, है ना। अच्छा, तीनों के अंदर जो हाइट है वो भी सेम है, जी भी क्या है कांस्टेंट है, और तीनों capillary ट्यूब की रेडियस भी सेम है, टू भी कांस्टेंट है। तो उसका मतलब हुआ कि cos theta is proportional to rho हो गया। तो जिसका रो ज्यादा होगा बच्चों उसका कॉस थीटा भी ज्यादा होगा। अच्छा जी, अब जिसका कॉस थीटा ज्यादा होगा डेफिनेटली उसका थीटा कम होगा। अब ये कैसे पता चला? ये ऐसे पता चला कि जो कॉस थीटा का जो ग्राफ होता है ऊपर कॉस थीटा और अगर मैं थीटा लेता हूँ तो कॉस थीटा का ग्राफ ऐसा होता है। तो जैसे जैसे थीटा बढ़ता है ना वैसे वैसे कॉस थीटा कम होता है। तो इसका मतलब हुआ कि जिस लिक्विड की डेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी उसका थीटा उतना ही कम होगा। तो डेंसिटी का रिलेशन है rho one is greater than rho two is greater than rho three. तो थीटा वन इस सबसे कम होगा, इससे ज़्यादा थीटा टू होगा और सबसे ज़्यादा थीटा थ्री होगा। अच्छा, ये बात भी तय है कि इनकी जो वैल्यू है वो पाई से कम, अब इनकी जो वैल्यू है वो पाई से कम होगी कि पाई बाई टू से कम ज़्यादा होगी, ये अपन को पता करना है। तो ये तो तय होता है कि जो थीटा होता है वो आपका जीरो से ज़्यादा होगा और पाई बाई टू से कम होगा, क्योंकि इसकी जो रेंज चलती है वो जीरो से लेकर और पाई बाई टू के बीच में चलती है। तो इस तरह से जो मेरा करेक्ट आंसर जाएगा इसका वो जाएगा B. The correct answer of this question is B. इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो आ रहा है आपके पास में बी। हाँ जी डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। Water rises to a height h in capillary tube. ये capillary ट्यूब है, इसके अंदर पानी जो है वो एच हाइट तक ऊपर चढ़ा है। If the length of the capillary tube above the surface of water is made less than h, okay, मतलब अभी ये एच हाइट तक पानी चढ़ रहा था, अब मैं क्या कर रहा है, इस capillary ट्यूब को अंदर ले गया मान लीजिए, और capillary ट्यूब को अंदर ले जा गया, इस तरह से ले गया कि जो जिस हाइट तक पानी जा रहा था ना उससे भी कम हाइट तक capillary ट्यूब ऊपर बाहर की तरफ है। तो अब क्या होगा, तो अब क्या होता है कि अब इसके अंदर बात दी हुई कि पा-, पानी जो है rises up to a point a little below the top and stays there. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमिना होता है वाटर का, एक बहुत स्पेशल बिहेवियर होता है जिसमें क्या होता है कि अगर आपकी शॉर्ट ट्यूब लेंथ है तो जैसे पहले पानी का जो शेप है वो कॉन्केव है, और अगर आपने ट्यूब की लेंथ को कम कर दिया है तो पानी कभी भी इसमें से ओवरफ्लो नहीं होता, बल्कि पानी क्या करता है अपनी शेप को चेंज करता है और अपना रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है वो इन्फानाइट कर लेता है, खुद को फ्लैट कर लेता है और खुद को फ्लैट करके कैपिलरी एक्शन छोड़ देता है, ना ये ऊपर की तरफ राइज होता है ना नीचे की तरफ जाता है, है ना, ये वहीं पे रहता है। तो हम लोग बोलते हैं कि water rises up to the top of the capillary tube and stays there without overflowing. मतलब ऐसा नहीं कि अगर आपने ट्यूब की साइज छोटी कर दी तो इस ट्यूब में से पानी जो है ओवरफ्लो होने लग जाएगा, नहीं, पानी वहीं पे स्टे करेगा और अपना जो शेप है रेडियस ऑफ कर्वेचर का उसको चेंज कर लेगा। हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा सवाल देखो अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। A certain number of spherical drops of a liquid of radius r uh, coalesce to form a single drop of radius r. कहने का मतलब बहुत सारी छोटी-छोटी हमारे पास में खूब सारी ड्रॉप्स थी और इन ड्रॉप्स से मिलकर एक बड़ी ड्रॉप हम लोगों ने बना दी है जिसकी रेडियस कैपिटल आर है। इसमें हर ड्रॉप की रेडियस, छोटी ड्रॉप की रेडियस आर थी और उसकी number of n, number of drops n था, और जो वॉल्यूम है वो वी है, इसका जो वॉल्यूम है वो वी है। If T is the surface tension of the liquid, अगर लिक्विड का surface tension T है तो आपको बताना है इनमें से कौन सी बात सही है। देखो पहली बात तो ये कि जब छोटी-छोटी ड्रॉप्स मिलकर एक बड़ी ड्रॉप बनाती है तो सरफेस एरिया जो होता है वो डिक्रीज होता है।
जब जब सरफेस एरिया डिक्रीज होता है तो एनर्जी रिलीज होती है, ये तो बात तय है, है ना। तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी, क्योंकि सरफेस एरिया कम हो गया। अच्छा, अब एनर्जी रिलीज होगी तो कितनी रिलीज होगी हमको ध्यान देना है। बी ऑप्शन तो हमारा बिल्कुल गलत हो गया क्योंकि एब्जॉर्ब करने के लिए बोल रहा है। एनर्जी रिलीज होगी, अब एनर्जी कितनी रिलीज होगी उसको अपन लोग देखते हैं। देखो, आपको जो वर्क डन होता है ना किसी भी ड्रॉप को बनाने में या जो भी प्रोसेस करने में, वो वर्क डन ही एनर्जी की फॉर्म में स्टोर होता है। वर्क डन का फॉर्मूला होता है surface tension into A final minus A initial. अगर मैं ए इनिशियल देखता हूं, इनिशियल सरफेस एरिया कितना था, एक ड्रॉप का surface area four pi R square, कितनी ड्रॉप्स हैं एन, तो एन से मल्टीप्लाई कर दिया। फाइनल सरफेस एरिया कितना होगा बच्चों, फोर पाई आर स्क्वायर. तो अगर मैं पहले चेंज इन सरफेस एरिया ही निकाल लेता हूं, A final minus A initial, तो ये हो जाएगा four pi R square minus N into four pi R square. ये डिक्रीज हो रहा है। अच्छा जी, अब यहां अगर देखा जाए तो मुझे पता है कि जब बहुत छोटी छोटी ड्रॉप्स मिलकर एक बड़ी ड्रॉप बनाती हैं तो वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है, ठीक है। अच्छा जी, वॉल्यूम कंजर्वेशन लगेगा, वॉल्यूम कंजर्वेशन लगाऊंगा तो एक ड्रॉप का जो वॉल्यूम होता है वो होता है four by three pi R cube. कितनी ड्रॉप्स हैं, एन ड्रॉप्स, और बड़ी ड्रॉप का वॉल्यूम कितना है, four by three pi R capital R cube, ये कैंसिल हो गया। तो R cube is equal to N R cube, ये मेरे पास रिलेशन आता है एक। अच्छा, एक तो रिलेशन ये यूज होगा, वैसे तो ये रिलेशन बच्चे याद रखते हैं, लेकिन मैंने फिर भी आपको एक बार के लिए बता दिया है कि कैसे आया। अब मुझे पता है कि वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है four by three pi R cube. Four pi R cube की वैल्यू मैं पुट कर सकता हूँ थ्री we. तो जो चेंज इन सरफेस एरिया है ये हो जाएगा आपका फोर पाई आर क्यूब जो मैंने लिखा है, ये one upon small capital R minus small R. अब फोर पाई आर क्यूब की जगह मैंने थ्री वी पुट कर दिया, ये हो गया आपका change in the surface area. लेकिन आपको पता है कि जब छोटी छोटी ड्रॉप से बड़ी ड्रॉप बनती है तो इस प्रोसेस में एरिया डिक्रीज होता है, तो जो फाइनल जो आंसर आएगा यहाँ पर माइनस आना चाहिए। ये माइनस मैंने क्यों लगाया है, बिकॉज एरिया इज डिक्रीज्ड। अच्छा, तो इसलिए डेल्टा ए की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी three V one upon small R minus one upon capital R. इस माइनस को आप अंदर ले जाओगे ना तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा और यहाँ पे प्लस हो जाएगा। तो अब मेरे को अगर पूछा गया है कि वर्क कितना हुआ तो वर्क बराबर होता है टी इंटू डेल्टा ए, और डेल्टा ए की जो वैल्यू है वो मैंने लिख दी three V one upon R minus one upon capital R. Okay, ये जो वर्क है यही एनर्जी के बराबर है कि इतनी एनर्जी मेरी रिलीज हुई है। अब हम लोग हमारे ऑप्शंस के साथ में मैच करते हैं।
तो हम देखते हैं कि हमारा ये ऑप्शन मैच कर रहा है three V T one upon R minus one upon capital R, इतनी एनर्जी रिलीज हुई। बाकी स्टूडेंट जब एग्जाम में क्वेश्चन करते हैं तो क्या करते हैं, बहुत फास्ट हो जाता है ये, क्योंकि देखो एक तो ये एब्जॉर्ब वाला पोर्शन नहीं आएगा, अब हमारा ए और सी बच गया। अच्छा, वॉल्यूम में four by three pi R cube बनता है, तो यहाँ पे थ्री वाली टर्म भी स्टूडेंट्स जनरली याद रखते हैं और एग्जाम में डायरेक्ट कर आते हैं। तो मैंने आप लोगों के लिए एक एक स्टेप सॉल्व करी है, ताकि जिससे कई बच्चों के मन में होता है कि ये कैसे आया, तो वैसे तो ये थ्योरी में पढ़ते हैं हम लोग, लेकिन फिर भी मैंने आपको यहाँ पे इस चीज़ को एक्सप्लेन कर दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The wettability of a surface by a liquid depends primarily on, मतलब कोई भी जो लिक्विड है अगर आपने किसी चीज़ में भरा है तो ये इस वेसल को कितना वेट कर सकता है, कितना गीला कर सकता है, ये किस बात पे डिपेंड करता है, उसकी डेंसिटी पे, angle of contact between the surface and the liquid पे, या विस्कोसिटी पे, या surface tension पे। बिल्कुल सही, angle of contact पे डिपेंड करता है, क्योंकि angle of contact अगर आपका 90 डिग्री से कम होगा तो ऐसे लिक्विड्स की जो शेप होती है वो कॉन्केव होती है और वो जिस चीज़ में भरे हुए हैं उसको गीला करते हैं, इसकी वेटेबिलिटी अच्छी खासी होती है। लेकिन अगर आपका थीटा ग्रेटर देन 90 डिग्री है तो ऐसे जो लिक्विड्स होते हैं वो कॉन्वेक्स शेप बनाते हैं और उनकी वेटेबिलिटी बहुत कम होती है, ये वॉल से बेहद कम चिपकते हैं। तो आई थिंक डेफिनेटली मेरे इन प्रयासों ने आप लोगों की बहुत बहुत हेल्प करी होगी और आपको NEET PYQ जो हैं ये मैंने बहुत सारे करवाए जो fluid mechanics के आए हैं, और ये मान के चलिए कि डेफिनेटली डेफिनेटली ये आपकी बेहद बेहद हेल्प करने वाले हैं एग्जाम्स के अंदर।